नमस्कार दोस्तों, रोहित है। आज हम लोगों का जो मेन टेलीग्राम ग्रुप है उसमें हम लोगों ने आपको अपडेट किया था। आप देखिए कि ये चौबीस चार बीस चौबीस का डेट है और एक पत्रांक जारी हुआ है। इसमें क्या किया जा रहा है, बिहार लोक सेवा आयोग पटना द्वारा आयोजित की जाने वाली आगामी सातवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से नियुक्ति हेतु अधियाचना उपलब्ध कराने के संबंध में। तो यहाँ से पहला चीज़ बहुत ही स्पष्ट है कि 30 सितंबर को आपका परीक्षा हो रहा है, आप निश्चिंत रहें, क्योंकि जब वैकेंसीज मांगा जा रहा है इसका मतलब कि सरकार उस मोड में आ गई है और आपको पता है कि अगले साल चुनाव भी है। किसी भी कीमत पे जो वैकेंसी होगा वो 1000 के आसपास वैकेंसी होगा, 800 हो सकता है, 750 हो सकता है, 1100 भी हो सकता है। इसमें स्पष्ट है कि 100 के आसपास अप्रोक्सीमेटली डीएसपी की वैकेंसी होगी, और जब बोल रहे हैं तो जिम्मेवारी से बोलना चाह रहे हैं, और तकरीबन तकरीबन 100 मतलब ये नहीं होता है, 100 कम बेसी भी हो सकता है, उसके आसपास एसडीएम की वैकेंसी होगी। तो दो तीन चीज को एकदम आप स्पष्ट मान लें कि अगर ये स्थिति बनती है तो आपको कन्वर्ट करना होगा, अभी से आपको लगना होगा, क्योंकि अगर आप ये सोचते हैं कि आपके पास कितना समय है तो आप देखिए कि मई, मई, मई महीना स्टार्ट हो चुका है, उसके बाद आपके पास वक्त बचता है जून का, उसके बाद वक्त बचता है जुलाई का, उसके बाद वक्त बचता है अगस्त का। आपके पास मात्र यही 4 महीना है। सितंबर का वक्त आपको नहीं बचता है, सितंबर को आप बिल्कुल भी मत काउंट करिएगा, क्योंकि देखो 10 दिन एंग्जाइटी में चला जाएगा, 10 दिन मान लो कि तबीयत उबीयत खराब हो गया, 10 दिन मान लो कि एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, फलाना हो रहा है, ट्रेवलिंग करना है, ढिमकाना हो रहा है, 500 तरह का प्रॉब्लम आता है। एंग्जाइटी इतना ज़्यादा सेटिंग किया जाता है कि लास्ट के महीना में तुम पढ़ ही नहीं सकते हो सितंबर के। तो यही 4 महीना तुम्हारे पास पढ़ने के लिए है, और अगर आप ये 4 महीना पढ़ लेते हैं तो यकीन मानिए कि अगला 40 साल आप एकदम शेर की तरह जीवन यापन कर सकते हैं। नहीं तो आप समझ ही सकते हैं कि स्थिति क्या बनती है। जीवन मंच की तरह हो जाएगा, कोई भी आएगा और भाषण देकर चला जाएगा, बाप हो, माँ हो, बीबी हो, गर्लफ्रेंड हो, परिवार का कोई भी सदस्य हो, एकदम जीवन मंच की तरह हो जाएगा। जिसको मन पकड़ेगा माइक पकड़ेगा और भाषण देकर चला जाएगा। आपके पास सुनने के अलावा कुछ भी नहीं है। अभी जो भी जेपीएससी का एग्जाम आप लोगों ने लिखा है, बहुत लोग आप लोग सफल हुए हैं। जेपीएससी में आप यकीन मानो कि ऐसा ऐसा मैसेज आता है कि सर कुछ भी पढ़ा दीजिए, Mains Answer writing है ही नहीं। तो अब बताओ हम 40 दिन 50 दिन में या तो कोई कोर्स लॉन्च करके कुछ पैसा कमा लें, या 40 दिन 50 दिन में बोले कि भाई तुम अब अपने कंटेंट वगैरह तैयार करो, अपने कुछ काम करो, हम 40 दिन में तुमको आंसर राइटिंग नहीं करा पाएंगे, व्हाटसोएवर हम नहीं करा पाएंगे, अब फालतू हम पैसा तुमसे नहीं खींचना चाहते हैं। मेरा आपसे मात्र सिंपल एक सजेशन है, सिंपल एक सबमिशन है कि यही कंडीशन जो अभी इन लोगों का है, 40 दिन 50 दिन बचा हुआ है और एकदम तड़प रहे हैं, यही कंडीशन पीटी के बाद हो जाएगा और यकीन मानो 70वीं हाथ से चला जाएगा। और एक बार 70वीं हाथ से चला गया तो फिर अब 71वीं 72वीं करते रहो, फिर जीवन यही थोड़ी है यार, जीवन में आगे भी बढ़ना है, शादी ब्याह करना है, घूमना है, फिरना है, माँ पिता के प्रति जो जिम्मेवारी है उसको निर्वहन करना है, कुछ समाज के प्रति जिम्मेवारी है उसको निर्वहन करना है। तो एक बार 70वीं में जी जान झोंको, 4 महीने का बात है, खूब प्रयास करो और कोशिश करो कि एक बार इस विशियस साइकिल से बाहर निकल जाए। इस विशियस साइकिल से बाहर तभी निकल सकते हो जब तुम टॉप पोस्ट में रैंक लेकर आ जाओ एसडीएम डीएसपी का, नहीं तो बिहार पंचायती राज ऑफिसर बन के क्या करोगे? मानते हैं कि जो लेवल 7 का नौकरी लेकर क्या करोगे, गन्ना कमिश्नर बन के क्या करोगे, उससे अच्छा है कि एक ही बार डीएसपी और एसडीएम के लिए ट्राई किया जाए और इस खेला को खत्म किया जाए। वो तभी हो सकता है जब दो चीजें आपके पक्ष में होंगी। एक तो है कि जीएस टू पर आपको अच्छा पकड़ होना चाहिए और एक आपको एसे पर बहुत अच्छा पकड़ होना चाहिए। अगर नहीं पकड़ है तो खेला खत्म है। आपको पीटी के पहले कम से कम आप 50 उत्तर जरूर लिखे होने चाहिए, मिनिमम 50। ये देखो जो अभी हम लोग NIPUN का सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, हो सकता है कि ये अंतिम सीरीज हो, इसके बाद हम लोग NIPUN नहीं लॉन्च करें। तो इस NIPUN को बहुत यूज कर लो, क्योंकि जो कॉपी चेक करने वाला है तुम लोग को पता है, जो रेजोनेंस में है, दक्ष में है, कौन कॉपी चेक करता है। जो लड़का यूपीएससी सीएससी में जो सिलेक्ट हो चुका है वही आपका कॉपी चेक करता है। एक ग्रुप जो चेक करती है उसमें प्रियांशी चेक करती हैं, राहुल रिव्यू करते हैं। ये सब वो लोग हैं जो आप लोगों को पता है रेजोनेंस वाले और दक्ष वालों को कि कौन है और किस तरह का आपका फीडबैक जाता है। जो आपका रिव्यू कौन करता है, आपका मॉडल आंसर कौन बनाता है, ये भी आपको पता है। जो आईआरएस हैं भी वो भी हम लोग के साथ कंटिन्यू करेंगे दिसंबर तक, वो सब बनाते हैं। तो कहने का मतलब है कि जिम्मेवारी को समझो अच्छे से। कॉपी पर देखो, आंसर लिखना इंपॉर्टेंट है, पर आंसर पे सही फीडबैक मिल रहा है कि नहीं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस पर फीडबैक सही मिला कि नहीं। जो कॉपी चेक कर रहा है मार्केट में तो पाँच पाँच हज़ार रुपया लेके कॉपी चेक करवा कर रहा है, केवल intro good, conclusion good, body good वो नहीं मजा देगा। जब तक आपका क्रिस्प प्रिसाइज आप क्या लिखे हैं वो नहीं आपको पता होगा तो आप नहीं कर सकते हैं। हर बच्चा अलग तरीके से आंसर लिखता है तो वो वही चेक कर सकता है जो दो बार मेंस लिखा हो, इंटरव्यू दिया हो या एग्जाम को क्वालिफाई किया हो। बाकी आपकी मर्जी है। हम यही सजेस्ट करेंगे कि जो मई का पूरा महीना है, जो मई अगर तुम छः घंटा पढ़ते हो तो यकीन मानो इस छः घंटा में तुमको कम से कम साढ़े तीन से चार घंटा मेंस को देना चाहिए और बाकी का जो समय है अढ़ाई घंटा वही तुमको प्रीलिम्स के लिए देना चाहिए। बाकी आपकी मर्जी रहेगी। जून से हम लोग पूरे प्रीलिम्स मोड में इंटर करेंगे। जून, जुलाई और अगस्त पूरे प्रीलिम्स मोड में चले जाएंगे। मतलब जून पंद्रह जून से हम लोग पूरे प्रीलिम्स मोड में चले जाएंगे, फिफ्टींथ जून तक कंप्लीट प्रीलिम्स मोड में चले जाएंगे। तो हमारा यही सलाह है कि मई वाले महीना को यूज कर लो। जो अभी तक एक भी आंसर नहीं लिखे हो, हाथ जोड़कर विनती है, करबद्ध विनती है तुमसे, हम लोग एक चीज और तुमको डिक्लेयर कर दें, जो NIPUN प्रोग्राम होता है, इस NIPUN प्रोग्राम से BCW एक रुपया नहीं कमाता है। BCW इस पूरे प्रोग्राम में एक फ्लिपकार्ट और एक सर्विस प्रोवाइडर की भूमिका में होता है।
आप यहाँ से पैसा देते हैं, वो तो हम लोग का संबंध ऐसा होता है कि इस तरह से आपका जो पैसा होता है सीधा आपके रिव्यूअर के पास चला जाता है, कॉपी चेकर के पास चला जाता है। हम लोग बस इस बीच में एक मीडिएटर के रोल में रहते हैं, क्योंकि प्लेटफॉर्म हमारा होता है, स्टूडेंट हमारा होता है, और हम लोग कॉपी को रिव्यू कर देते हैं कि ठीक है हमारा स्टूडेंट है, तो हमारा एक ब्रांड एम्बेसडर बनता है। जो भी एक भी आंसर नहीं लिखे हो प्लीज़ इस प्रोग्राम को ज्वाइन करके, हो सकता है कि तुम बारह उत्तर नहीं लिखोगे, दो ही उत्तर लिखो, पर जाकर एक बार लिख लो एग्जाम के पहले, प्लीज़ एक बार लिख लो, नहीं तो पछतावा के अलावा कुछ भी नहीं होगा। पीटी पास करते रहना। इस प्रोग्राम में कैसे कैसे क्या है थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। देखो इस प्रोग्राम को हम लोग बहुत अच्छे से डिजाइन किए हैं। जैसे इसमें ऐसे भी है, सब कुछ है। इंटरनेशनल रिलेशन पे आठ मार्कर क्वेश्चन रहेगा इंडियाज फॉरेन पॉलिसी के बारे में। जैसे कि अगर दक्ष वाला जो Mains Answer writing प्रोग्राम है उसमें तुम लोग किसका वीडियो देख, देखोगे, हमने उस पर वीडियो बनाया है सॉफ्ट पावर का। What is soft power, what is its importance. तो आप इस पर सॉफ्ट पावर रेडी रखिएगा, और जब आप सॉफ्ट पावर रेडी रखिएगा तो फिर आपके लिए सहूलियत होगा। क्या हो रहा है भाई, ठीक है, क्या चला गया यार, ठीक है। तो आप इसको सॉफ्ट पावर वाले वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद आंसर को अटेम्प्ट करेंगे। इकतीस तारीख से ये पूरे कोर्स का ड्यूरेशन क्या होता है, एक महीना पूरे कोर्स का ड्यूरेशन होता है। एक महीना में आप कभी भी आंसर लिख के अपलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन इकतीस तारीख को आपके पोर्टल पर उपलब्ध हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखो, एक तारीख को, सॉरी एक तारीख को आपके पोर्टल पर क्वेश्चन उपलब्ध रहेगा, इकतीस तक आप अपलोड कर सकते हैं। हम क्वेश्चन के सात दिन बाद, आठ दिन बाद आपको मॉडल उत्तर दे दिया जाता है, मतलब क्वेश्चन भी है, आपने लिख कर अपलोड कर दिया पोर्टल पर। बहुत सिंपल सिस्टम है, आप फोटो खींचेंगे, पीडीएफ कन्वर्ट करेंगे, पोर्टल पर अपलोड करेंगे, पोर्टल पर से सीधा कॉपी चला जाता है चेकर के पास, चेकर कॉपी चेक करके आपको अपलोड करेगा, आपके मेल पर आपको मैसेज आ जाता है कि आप अपना पोर्टल खोल के देख लीजिए, आप पर आपका कॉपी चेक हो चुका है। बहुत सिंपल प्रोसेस होता है। कितने नंबर ऑफ द क्वेश्चंस रहेंगे, दो क्वेश्चन रहेंगे। इंटरनेशनल रिलेशन पे अड़तीस मार्कर क्वेश्चन है। दक्ष वाले आप लोग को इंडिया भूटान पढ़ाए हुए हैं, न्यूज में रहा है, इंडिया भूटान संबंध से क्वेश्चन रहेगा, उस वीडियो को देख लीजिए। इंटरनेशनल रिलेशन पे अड़तीस नंबर का क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन रहेगा। इंडिया मालदीव्स न्यूज में था जब मोदी जी जाके तहलका मचा के आ गए हैं, तो ये क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा रहेगी, इसका वीडियो देख लेंगे आप, इस पे रेडी रहेंगे। इंडिया फॉरेन पॉलिसी में एक सॉफ्ट पावर वाला वीडियो देखना, एक हम लोग की तरफ से क्वेश्चन रहेगा। एक डेटा इंटरप्रिटेशन का पाई चार्ट पे क्वेश्चन रहेगा, इसको अटेम्प्ट करोगे। पॉलिटी एंड गवर्नेंस में दो क्वेश्चन रहेगा, दोनों क्वेश्चन पार्लियामेंट से संबंधित रहेगा। पार्लियामेंट टॉपिक हम दक्ष में बहुत डिटेल में दो तीन घंटा तीन घंटा में पढ़ाए हुए हैं। पॉलिटी एंड गवर्नेंस का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेगा, अड़तीस नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, इसमें जुडिशियरी पूरा कवर्ड होगा।
पॉलिटी एंड गवर्नेंस का एक नंबर का क्वेश्चन होगा, एक क्वेश्चन होगा अड़तीस नंबर का। फंडामेंटल राइट का वीडियो देखना, डीपीएसपी पढ़ के आना, बेसिक स्ट्रक्चर को रेडी रखना, वहां से क्वेश्चन रहेगा। फिर ज्योग्राफी में तुम देखो शॉर्ट आंसर आठ आठ नंबर का दो क्वेश्चन रहेगा। मिनरल वाले टॉपिक से इंडस्ट्री ऑफ इंडिया पे नया वीडियो अपलोड हो चुका है। ज्योग्राफी से अड़तीस नंबर का क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन रहेगा, फिजियोग्राफिक डिवीजन ऑफ इंडिया पे क्वेश्चन रहेगा। ज्योग्राफी से एक क्वेश्चन रहेगा, क्लाइमेट ऑफ बिहार टॉपिक से रहेगा। ऐसे प्लीज अगर देखो डीएसपी और एसडीएम बनना है तो मात्र ऐसे बनवा सकता है, बाकी तो आपकी मर्जी है। ऐसे हम खुद पढ़ाते हैं, ये आप बिहारी प्रोवर्ब बेस्ड एक ऐसे रहेगा, एक सोशल सेक्टर वाला टॉपिक रहेगा उस पर ऐसे रहेगा, इस पर भी लिखना है। तो एक तरह से ये कंप्लीट टेस्ट सीरीज है इस महीने का, जिसमें ऐसे भी हम लोगों ने कवर कर लिया है, जिसमें हम लोगों ने पॉलिटी को भी कवर कर लिया है, जिसमें हमने इंटरनेशनल रिलेशंस को भी कवर कर लिया है और पाई चार्ट को भी कवर कर लिया है। यकीन मानो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ज्वाइन करके लिख लो, लिख लो, लिख लो। कॉपी चेकर दिसंबर तक अवेलेबल है हम लोग का, जो आपका कॉपी चेक करता है, बाकी आपकी मर्जी रहेगी। ठीक है, कुछ भी दिक्कत हो इस नंबर पे कॉल करना, यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप में हम सारा डाल देंगे। अब बोलोगे कि फीस पहले बताओ मास्टर कितना है, तो इसका फीस है ग्यारह सौ उनचास प्लस टैक्स। तो तुम बोलोगे कि इतना क्यों बढ़ा दिए अचानक से भाई, तो मतलब दस सौ रुपया बढ़ा दिए भाई, इसलिए बढ़ा दिए क्योंकि जब एसे को चेक करना होता है तो जो भी तुम पैसा दोगे ज़्यादा चेक होता है ना। एसे बहुत ही क्रिएटिव टॉपिक होता है, एसे का मॉडल आंसर में खर्च आता है, तो वही जो पचास सौ रुपया बढ़ाया गया है वो एसे के बिहाफ पर बढ़ाया गया है, क्योंकि एसे में इवेल्युएशन थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि बच्चा बहुत ही क्रिएटिव ब्रेन से लिखता है। तो ये पूरा चीज़ है, इससे सस्ता में कुछ नहीं होगा। अगर इससे सस्ता में कोई तुम्हारा कॉपी चेक कर रहा है तो सोच लो कि जो कॉपी चेकर को पचास रुपया भी नहीं मिल रहा होगा, सौ रुपया भी नहीं मिल रहा होगा, तो क्या ही तुम्हारे कॉपी पर मेहनत करेगा। और इस पूरे प्रोग्राम का सबसे इंपॉर्टेंट होता है कॉपी चेकिंग। कॉपी चेकिंग काबिल आदमी कर दे, तुम्हारा काम बन जाएगा। पुनः रिपीट कर रहे हैं, अगर तुमको लगता होगा कि BCW कुछ बिल्डिंग बना देगा, महल बना लेगा, तो नहीं बनाएगा। बस आप जो दे रहे हैं वो सर्विस प्रोवाइडर के पास जाएगा जो आपका कॉपी चेक करता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसमें बेनिफिट उठाएंगे। बाकी आपकी मर्जी है, आप नहीं भी उठा सकते हैं, आप अपना पीटी मोड में रहिए, फिर जीवन भर पीटी मोड में रहिएगा। ठीक है, signing off for the day, Rohit. एक चीज़ को ध्यान रखना, दो तीन चीज़ और हम स्पष्ट तुम लोग को कर दें कि जो भी जेपीएससी में सेलेक्ट नहीं हुए हैं, पीटी नहीं दिए हैं, मेंस का मलाल रह गया है, अपने आप को हारा हुआ मत महसूस करना, ठगा हुआ मत महसूस करना, क्योंकि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है। इस चीज़ को याद रखना, ये शकील आज़मी का बहुत फेमस लाइन है। तो जब तक तुम हार नहीं माने हो तब तक जीत तुम्हारे हाथ में है, जीत तुम्हारे मुट्ठी में है। और एक लाइन ऐसे भी कहा गया है कि adversity causes more people to break and few to break records. तो रिकॉर्ड ब्रेक करो, बीपीएससी में झंडा गाड़ो, डीएसपी और एसडीएम का पद लो, सारा हिसाब बराबर हो जाएगा। Signing off for the day, Rohit.